मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। Vinoba Bhave University Hazaribagh का Admit Card kaise download karen। आप किसी भी सेमेस्टर में हैं, कोई भी कोर्स है आपका, सेम तरीका है डाउनलोड करने का। यहाँ फ़िलहाल मैं बीएड सेमेस्टर वन सेशन 2000 से 2021 से 2023 का डाउनलोड करके आपको दिखाऊंगा, लेकिन आपका कोई भी कोर्स है सेम तरीके से आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल में सर्च करना है Vinoba Bhave University. उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट आ गया, आ जाएगा आपका। इस पर करना है आपको क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका Vinoba Bhave University का ऑफिशियल वेबसाइट आपका हो जाएगा ओपन। अब इसमें आपको नीचे स्लाइड करते हुए जाना है और नीचे जाते हुए आपको यहाँ पर लिंक दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर बहुत सारा टैब ओपन करने का लिंक है। यहाँ पर देखिए एग्जामिनेशन एंड Admit Card लिखा हुआ है, इस पर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ क्लियर दिख रहा होगा Admit Card, तो इस पर आपको कर लेना है क्लिक। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर डिटेल भरना आएगा। आप किसी भी जो भी आपका कोर्स है वो आप सेलेक्ट कर लें, जो भी आपका कोर्स है। यहाँ पर मैं फ़िलहाल बीएड का डाउनलोड करने जा रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं अपना बीएड का सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको सेमेस्टर सेलेक्ट करना है, आप किस सेमेस्टर का आप डाउनलोड कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए टेंथ सेमेस्टर तक दिया है, ये एमबीबीएस लोग का टेंथ सेमेस्टर तक होता है। आपका जो भी सेमेस्टर है वो सेलेक्ट करें। यहाँ पर मैं अपना सेमेस्टर वन सेलेक्ट करूँगा क्योंकि सेमेस्टर वन का मुझे डाउनलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर डालें। यदि आप न्यू सेशन के स्टूडेंट हैं तो आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर जो है आपको जो आपका ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप है कॉलेज का उसमें आपको मिल जाएगा, और वहाँ नहीं मिलता है तो आप कॉलेज से जा कर के ले सकते हैं। जो भी सेशन 2000 बीएड सेशन 2021 से 2023 के छात्र छात्राएँ हैं उनका रजिस्ट्रेशन और रोल नंबर आपको कॉलेज का ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा, या फिर आप कॉलेज से ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना रोल नंबर डालता हूँ। तो यहाँ पर मैं रोल नंबर अपना डाल रहा हूँ, ये मेरा रोल नंबर है। आ, तो इसको अब मैं डाल देता हूँ और सर्च बटन पे क्लिक कर देता हूँ। सर्च बटन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे कि मेरा जो Admit Card है वो आ गया है। पूरा डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देगा, बिल्कुल पूरा डिटेल यहाँ पर आप क्लियरली देख पाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है प्रिंट, यहाँ पर प्रिंट है, इस पर आपको करना है प्रिंट। तो इस पर जैसे ही आप प्रिंट क्लिक करेंगे उसके बाद ये प्रिंट होने लगेगा और यहाँ पर पेज हमारा आ गया है प्रिंट होने के पोजीशन में। और यहाँ पर देखिए डाउनलोड ऑप्शन है, इस पर आप डाउनलोड करके आप इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर पाएंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर देखिए आपका डाउनलोड करने का, सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप रीनेम करके आप यहाँ से सेव कर पाएंगे इसको, ठीक है। इस पर आप यहाँ पर यहाँ पर देखिए सेव का ऑप्शन है, यहाँ से रीनेम कर सकते हैं, नाम अपना बदल सकते हैं जो भी है, और यहाँ से सेव बटन दबा करके आप सेव कर पाएंगे और इस तरह से आप अपना Admit Card Download कर पाएंगे। Thank you, signing off.